नमस्कार हल्चल में आपका स्वागत है सबसे पहले नज़र डालते हैं अपने शहर और आसपास की हल्चल पर जालंदर स्पेशल सेल की टीम ने दो अलग अलग मामनों में चार नशा तसक्रों को किया काबू, डेड़ किलो फीम, सो नशेली गोलिया की बरामत सुल्तान पुर लोधी में अनराई महिला की मौत की गुथी को पुलिस ने सुलचाया साथ ससुर को किया ग्रिफता है जालंदर कमिशनरेट पुलिस ने लूप पार करने वाले गिरों की चार सदस्यों को किया काबू, दस मोबाईल, एक मोटर स्थाइकिन, एक दातर किया बरामत अरब हल चल विस्तार से पुलिस टीम ने गश्त के दौरान एक हॉंडा इमेज कार को रुका तो कार चालक ने जल्दी से एक काले रंग का पॉलिथीन बैक सड़क पर फ्रेंक दिया उन्होंने बताया कि जब पुलिस टीम ने फ्रेंक के गए पॉलिथीन बैक की जांच की तो उसमें से डेड़ किल लोफीम बरामत की गई जिसके बाद पुलिस ने हरजीत सिंग निवासी राजपुरा और दविंदर सिंग निवासी राजपुरा को ग्रिफतार कर लिया जिनके खिलाफ ठाना जरंदर चावनी में मामला दर्च किया गया है इसी तरह एक और मामली में स्पेशल सेल की टीम गुरुनानक पुरा रेलवे क्रॉसिंग पर टी पॉइंट रेलवे क्वाटरों के नस्दीक से दो नोचवानों को काबू किया और जब उनकी तलाशी ली गई तो उनके पास से सो नशीली गोलियां बरामत की गई उन्होंने बताया कि पकड़े गए अरोपियों की पहचान दीपक कुमार उर्फ दीपू निवासी स्टार पेराडाइस कालोनी जालंधर और अजीत सिंग उर्फ राजू निवासी काकी पिंट जालंधर के तौर पर हुई है फिलहाल पकड़े गए सभी आरोपियों पर मामला दर्जकर आगे की कारवाई शुरू कर दी गी है निवे क्रीब 200 म्यूंत्र नंबर 11 ठारंकर पचासी पेस अंगे मकदम दर्जकीता गया यह रही कदम रही है यह जो व्यक्ति जेड़े है पैना ट्रक ड्राइबर साल अगरेगा नजारा इर दो में बीस हो टेन साल तो चाल रहा है सुल्तानपुर लोधी में लोडी से एक दिन पहले भारत आई अमेरिका सिटिजन महिला की मौत की गुथी सुलच कई है थाना सुल्तानपुर लोधी की पुलिस को दी गई शिकायत में निर्मल कौर पतनी जर्नेल सिंग ने बताया कि वे गाउं मौकेवाल थाना बिलगा जलाज जालंदर की रहने वाली है और अब यूके में रहती है उसकी बेटी राच दीप कौर की शादी मंजिंदर सिंग निवासी गाउं नानो मलिया थाना सुल्तानपुर लोधी के साथ नौ वर्ष पहले हुई थी उसकी लड़की वा दामाद अमेरिका में रहते हैं और इन दोनों को एक पांच साल का बच्चा भी है जो की अमेरिका में इनके साथ ही रहता है मृतका की मा निर्मलकौर ने अरूप लगाया था कि उसकी बेटी को साजिशन भारत बुलाकर उसके पती ससुर जगदेव सिंग वासास बलजीत कौर ने हत्या की है ससुराल पक्षनी अपनी मर्जी से उसकी बेटी का पोस्ट माटम करवाया है जिससे वे बिलकुल सहमत नहीं है निर्मलकौर ने पुलिस से गुहार रगाई है कि उनकी बेटी का बच्चा डॉक्यूमेंट और उसका फोन दिलाया जाए अब जब पोस्ट माटम हो चुका है तो ससुराल परिवार को राच्च्टीप कौर का शव ना दिया जाए और इनके खिलाफ बंती कारवय की जाए इस समंदी डीएसपी सुल्तान पुर लोधी बबंदीप सिंग ने बताया कि सास ससुर ने ही राच्च्टीप कौर की गला घोंट कर हत्या की थी दोनों पर कतलव अन्य अधाराओं की तहत केस तर्चकर ग्रिफतार कर लिया गया है जिने अधालत में पेश कर रिमांड हासि करेंगे हत्या की वजह जानने के लिए पुलिस जांच को आगे बढ़ा रही है जबकि मृत का कपती समय अमेरिका में ही है जालंदर से पंकर शर्म की रीपोर्ट कुरी अम्रीका चुआ है ओनें आपसरह प्रवार्ट थे व्याव चाहिए जबकि ऑवकि लिपती पर्थी हुन साथरय वयाड है जे कर वालिने पेटा व्यादिया तए है अपने फ्रॉड्री प्रवाद थे हाकरेंदी चाहुत जा तैंसे को ये हैं जो शेलिकैन कुछ सब्सक्राइड मेकाद में सब्सक्राइड कार जांट जारां जांके विज भी पर दोना चेंग झरी जांके जांसे बार खांट सम्सक्राइड करेंगे हैं जन्हें उन्हों एक चुट्थे व्यादा चांद साथे के पेजियाई से मेरे पुवादे मुंदे व्यादे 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 बस पोच्छ देया में कातो इनने उन्हों दा मधर कीता आया कि ये को हो रिदा में चेहगा या जाइक को करवाया या और तब तीछ वेश लिए उन्हीं आप कर देया पता तर्मार लांगे इस वेरे रमार लाया के ते उधी बरे सरा पुश्किश करके तो जानकरिया सब्सक् जी मेरा नाम है का सुमिट सो होता एड़ोकेटा मैं धीका जी मिन्नू जी तो उन्हादे पेटन्स वलो एड़ोकेट किता गया कि सदी बेटी जड़ी या अमेरिकान सेडी जना जो की बारा जनवरी नो इथे आईया ते वी जनवरी नो ओधी जड़ी जड़ी देयर्थ हो जड़ की चूठ बोल के जड़ा मन जिन्दर सिंगा जी इन्हें चूठ बोल के जड़ा कुडी नू पेजय अपनी वाइफ नू कि मिरे पुगादे बेटे दा व्या आया कि तो वो व्या आटेंड करना है जड़ो इथे आंदिया कोई व्यानी या कोई अंगेज नी होया न उननी तरीक रात नू ओधी दैट हो जड़ा थे जड़ा फोन कॉल दिजों करते जाना थे पारntस नू q концol किते जान दिया उनादे पेरण्सनू पुलिस कमिशनर जालंधर स्वपन शर्मा की अगवाई में जालंधर कमिशनर रेट पुलिस ने लूट पाट की घटनाओं को अंजाम देने वाली गिरों का परदा फाश करते हुए चार सदस्यों को कब्बू करने में सफलता हसल की है इस समंद में जानकारी देते हुए पुलिस जांच दिकारी ने बताया कि गुप्त सूचना के अधार पर 40 क्वाटनों के नस्दीक से उक्ता रूपियों को ग्रिफतार किया गया है पकड़े गया रूपियों की पहचान गौरव उर्फ गौरी निवासी पाल अस्पताल आवा मोहला प्रताब बाग जालंधर राजकुमार उर्फ नागराज निवासी गाओं नमागडी उत्तरप्रदेश कुवर बहादुर उर्फ सोनू निवासी संतोशी नगर जालंधर और रोहित रोड़ा निवासी मदी रोड नजदीक बारदाना बाजार चालंधर के तौर पर हुई है .. उन्होंने बताया कि रूपियों के सभी आर्पियों पर मामला दرचकर आगे की पूछताच की जा रही है जिससे और भी खुलासे होनी की संभावना है ... जालंदर से पंकर शर्मा की रीपोर्ट टो इना दे विच्त हागे न हैं दो फ्र्मूर पर्वासी हागे ने एक पंजापी आमध्प, एक हगाए जड़ा के मोबाइल खरीदा था, तो फैल्हाल जड़ी हून तक दी इना पुछकिश्किश्कितिया, अमरिसर पुलिस कमिशनर गुर्पिस सिंग भूलर के निर्दिशों पर गलत तत्वों और लूट पाट करने वालों के खिलाफ चलाई की मुहिम के तहत थाना रंजीत मैन्यू की पुलिस को उस समय बड़ी सफलत हासल हुई जब दोपहिया वाहन चोरी करने वाले एक नौचवान को कब्बू किया गया है। जिसके बाद आरोपी की निशान देही पर उसके पास से साथ एक्टिवा चोरी की बरामत की गी। उन्होंने बताया कि उक्तारोपी तरंतारन का रहने वाला है। फिलहाल आरोपी को माननी अदालत में पेश कर तीन दिन का रिमांड लिया गया ताकि पूछताच कर और भी कई एहम खुलासे हो सके। अंबिसर से हल्चल के लिए सुनीर खोसला की रिपोर्ट। कि तो जी खुले कारताई सले हो एह ज्यादा ए ओते शेलरी थे मुट्ट करो फिल्या थे हो ज्यादा धैरे मुटे जडली आरोपीाकि कर यह टेंज यह जाए बहां तनो जड़ेया किन्ने जैख्चल हsınız यह नहीं के लोग के जड़ेया कि अपने भीं-ज़ा धैंगर भी Almost honest गत दिनों दसुहा के पास एक भीशन सडखाथसे में पांच दोस्तों की मौत हो गई थी वही गत दिवस युवकों की मौत से पहले की वीडियो भी सामने आई थी जिसमें गाड़ी की स्पीड 120 के पास थी इस घटना के बाद एक युवक का गत दिवस संसकार कर दिया गया थ जबकी चार युवकों का अंतिम संसकार आज किया गया इस दोरान सांसद सोशीर लिंक को अकाली दल के पूर्व विधायक पवंटीनू वरिष्ट कॉंग्रिसी नेता मोहिंदर सिंग के पी मौके पर पहुंचे और नमाखों से उन्होंने युवकों को शर्धांच ली दी घटना में मारे गए एक युवक को उसकी बहनने मुखागनी दी। घटना में मारे गए अंकित कुमार निवासी पिंक सीटी का लोनी चलांधर, इंदरजीत भगता आजाद नगर भार्गव कैम्प, राजु निवासी अफदार नगर अभी निवासी भार्गव कैम्प का आज मॉडल हाउस में स्थेत शम्शान घट में अंतिम संस्कार किया गया गौरतलब रहे की उक्तकार रिशब की थी जिसे वे खुद चला रहा था कार सीनजी थी कार की टकर के बाद उसके सीनजी सिलेंडर में ब्लास्ट हो गया था जिसे पांच दोस्तों के शव बुरी तरह से जल गए थे और तीन की तो मौके पर ही मौत हो गई थी वहीं एक ने रास्ते में और दूसरे ने अस्पताल में दम तोड़ दिया था हासे का शिकार हुआ ट्रक भी जाडियों में पलट गया था जालंधर से पंकर शर्मा की रिपोर्ट प्रमाजी के उन्द करेंगे अनुक्षी यी खाने का मौसरी करते हैं यहीं कुछ नहीं है जो सहरा था वो भी किया वाई इन तो एक भाहित बोही कुमाने वाला है वो संद दॉक्टरी लाईन में कुछ मुलब दभाई परते के शहलसरी और जाल emotional अजकार आधिकार को मिलता नहीं मांगने से अगर जो इतनी बड़ी हाग्सा हो चुकी है तो हृृ नोकरी की दिमांद रप बच्चे नहीं रधा लड़की के लिए अगर जो कर सकते हैं सरकार तो ठीक है करीब अदमी का चलेगा फिर सही जोजी रोटी अपना जो है यह हमारा सरकार से अनुरोध है बहुत मन्दपा का हाथ्सा है और यह पिछे जे भी एक हाथ्सा हुए ऐसी अवतार नगर दे विच पंज परवारतिक को जीज चलेगा ऐसी और यह बड़ा एक दर्दना घाथ्सा सब्सक्राइब करके भी कह सकते हैं और यह हाथ से दे नाल पड़े नौजवान बचे जड़े हैं यह साड़े कुलों जुदा हो रहे हैं और पार्कों केमट्री यह शांसी सब्सक्राइक बहुत क्रीपी साथी बिटा हो दा बेटा एक कर वेचा है वो सारे बेटे साथे सब्सक्राइब करता हैं और मांग करता हैं कि सरकार कुलों के इना दे प्रवार्थी डियार्थिक मदद जड़ी है वो जिरूर की तीज़े दिखो फेना पंजा नोजवाना ने अपनी जिंदीगी दे वेचे हजे बहुत तरक्की करनी सी जिंदीगी दी शिरुवात सी सब्सक्राइब करते वेचे कार दा जिड़ा स्पीडो मीटर है वो दस्या गया कि एक सो भी दी एक सो ती दी स्पीड दोते कार जिड़ी है यह लड़के जिड़े चला रहे सा तो मैं अपने नोजवाना नूँ ए बेंती करना चाना कि तो हड़ियां जिंदगीयां बहुत क सब्सक्राइब किसे भी तरह ना कोई करम ना करो जिड़े करके तो हड़ी जिंदगी ता जंदी है उदे नाल दूसरियां परवार दा भी जिड़ा जिना महाल हो जाँगा तो बहुत अफसोस है क्योंकि इना दर्दनाक हाथसा होया जिड़े वेचे कार नो अग लगन करके तेन नोजबां ते हो जे सांजिना दियां डेट बाडिज जिड़ियां उना नो बहुत जादी जिड़ा नुकसान होया अग करके तो परवार जिड़ा बड़ा भिलख रहा है रो रहा है और अरे कदे मान दे पचे सुवाल है कि आसी रोक लेंदे ना जान दे साटे शुरूआत करके गए है और नोजबाना नो बड़ा अच्छा मेसेज़ उना ने दियता है तो सञनु जिड़ा सियानय दी गल हमेशा मननी चाहिए है नोजबाना नो एपील करほंगा की अपने माता पिता दे कहने दे विचरो माता पिता हमेशा चंगे दे ले इपने अलर्ट हो दी जुरूरत है मैं अपने वलों अपनी पाटी वलों परवारां देनाल देल दी घहराईयाँ दोना देनाल हमदर्धी करतां जालंदर के एक अस्वा आदमपुर के पास पढ़ते जंडू सिंगा में आर्थिक रूप से कमजोर परिवार की एक लड़की ने जज़ बनकर परिवार का नाम रौशन कर दिया है छोटे से घर में रहने वाली सोनाली कोल अपने छे भाई बहनों में सबसे छोटी है उसने सबसे पहले वकालत शुरू की और अब वे जज़ बन गई है सोनाली परिवार में सबसे छोटी है और उससे प्रेवित होकर उसके चार बड़ी बहनों और भाई ने भी वकालत शुरू कर दी है तो वही सोनाली के जज बनने के बाद उसके परिवार में खुशी का महौल है और लोग उनको पताई दे रहे हैं जज बनने के बाद सोनाली ने कहा कि उसके दादा का सपना था कि वपढ लिखकर परिवार का नाम रौशन करी और आज जज बनने के बाद उनका सपना पूरा हो गया है। जज बनने के बाद उनके घर में रिष्टदारों का तांता लगा हुआ है। फकर मैं सूस किता के साड़े पेंड़ दी गुड़ी नो गुवर्नर कप्तान सिंग सो लंकी जी तो मिले आ सीगा गॉल्ड मैडल। और दो मैंनू समझ आई है इस लाइन दी जड़ी वैल्यू की है। ते जे गल करिए स्ट्रगल दी। स्ट्रगल एदा सी के फिनांशली यसी इनने स्ट्रोंग नहीं सीगे। ते पड़ दादा जी दा सुपना सीगा के बाद तो बाद जड़े बच्चेया साथ ड़े पैंड़ दे पड़न। उना दी गालनूते आंचे जाख देया या पापाने स्कूल खोल लिया सी शिरी गुरूर विदास विद्या में दिल। उस स्कूल दा मन्तिव जड़ा सीगा मन्तब एही सीगा के जड़े गरीव तो गरीव बच्चेया ओ पैसे भी मजबूरी करके जड़े पड़ाई तो कि ते बांजे ना रहे जाएंग। जड़े प्रोफेशनल जड़ेश्री था बहुत ही समाज देले के जिम्मेवारी आला उद्धाया अपा बहुत चिज़ां एक्सपेक्ट कर देयां एक जड़ेश्री था जदो अपा नाम भी सुन देया ना एक अपने इमेज आजन दिया कि एक न्यादा मंदर है ते जदो स्यद्धि आई करांगी के एक न्यादी उमीद असारे आज दे मानना चिए के मिलना यहां सनु एक दिन ज़रूर मिलेगा ओस उमीद एक है खर है उततराई कुछी जह सबन्दे को पले कॉषिना होवे तो उनको मेलजी में तो ख़श तो होगे होगा ना ओधुलाब चीज ज़ेना सोफने लेंदे सी अजी पर पूरा हो ले कोई आस ने सी अजी ले होगी जाओ पूरा करता है मेरे बचेयाने मेन बड़े आनादवा मेने बड़ी खुशी आई देखो जी जी एक साड़ा परवार रहा ना बहुत सुन्जगत परवार सी सारे पड़े लेखे से गए असी कुछ शौक नो नहीं प्राई किती ओ जिदा एक कापतों ने जड़ा गड़े देना बौर्द होंदा है ओधी मजबूरी होंदी चलना ओचलना चलना चाओंगा नहीं वो पिछो तका माता हूनू सारी मुझबूरी हो कि जितने साड़ा का खान दाना पड़े लिखेया उड़े साड़ा असी तान पड़ रहेंगे साड़े बच्चे के ओन पड़े रहें ये समुझबूरी का किसा नो पर होना प्यागा सौन दानी पता कदो सौना खान दानी पता कदो घाना एक बहुत जिन में पर जीवन दी एक कालना वो साड़ी कुली ने कालिया ते एक अन्दी सी भी मैं कोट बच जाके खोख्यांच नहीं बढ़ना उस मालक दी किर्पा जदो हुवेगी सारे मेरी को रहोंगे सो बाई गुर्जी दी बहुत किर्पा हुई है कि साड़ी बेटी दा जो सफल असी कह सके देया जो का नना का लिया उद्वे सफल ता प्रापत हुई है अमरिसर के 76 इलाके में उस समय हरकंप मच गया जब इलाके में आयुश्मान काड़ बनाने के नाम पर की जर ही बड़ी ठगी का परदाफाश करती हुई आयुश्मान कार्ड बनाने वाले नौजवनों की और से लोगों से लिए पैसे तक लोगों को वापिस करवाई गए इस संबंद में जानकारी देते हुए यूद कॉंग्रेसी नेता राहूल कुमार ने बताया कि उन्हें सूचना मिली थी कि उनके अलाके में कुछ नौजवनों द्वारा आयुश्मान कार्ड बनाने के नाम पर लोगों से पैसे लिये चा रहे हैं जब इस संबंद में बाच्चित करते हुए आजुश्मान कार्ड बनाने वाले नौजवनों से बात की गई तो वे सब संतुष्टी जनक जवाब नहीं दे पाई जिसके चलते लोगों के लिए पैसे उन्हें वापिस करवाई गए इस मौके पर उन्होंने पंजब सरकार से अपील की है कि लोगों के साथ हो रही ऐसी ठगी पर नकेल कसी जाए क्योंकि गरीब लोग सरकारी स्कीमों का फाइदा लेने के लिए उनके पास जो कुछ भी होता है सब लुटा देते हैं और बाद में उन्हें इसका फाइदा भी नहीं मिलता अमरिस्तर से हलचल के लिए सुनील खोसला की रीपोर्ट बाद में जी राहूल कमार जिला अमरी सार्थ जूथ कॉंग्रस दा प्राइडेंट अज जी में नुना 15 में में फोन आया कि कलोनी पी इतना कोई मुंडे आया काड़ बना हो दे ने अग्या को सहर पी इतना लई जा रहे ते राशनकार्ण गेंदें जे ना एड करोना मांते आपनी चलो नहीं के अदे पोने केंटेशें पिर मैं वेक आई शमानला मंधा सद्डेया मैं पी कोई फिर से जी नहीं हैं उसके तो इस एक अपनी बहुत लेंग से तुमिब लो कानु आम लो कानु गुम्रा करके अगे तै तै सरकार को देनी तरी तक हारी है ते उत्तों हो यह हो जे लोग की आएंदे अपनी दे कान जा रही हैं चला होना फिर जी आप मेरे को लिष्टा जिनने मी पहे इनना ने किते ही कठे आमा सारे पहे इनना को वाक्स करा है जी शॉपिंग के दिवानी जलांतर वास्यों के लिए होटल रिजन पार्क में चक्त दी जला करके लूट बाजार एक्जिबिशन की धमाकेदार शुरुआ होई इस दो दिवसी एक्जिबिशन के पहले दिन बड़ी संख्या में ग्राकों ने होटल में पहुंचकर अपने क्लोधिंग, ज्वलरी, बेकरी प्रोडक्ट, हर्बल, कॉस्मेटिक, गार्डन एक्सेसरीज, आर्ट एंड क्राफ्ट, मेकप इत्र और फुक्वेर की एक से बढ़कर एक वराइटी तथा अन्य अध्वित्य उत्पात्यों की अपनी विशेश रंखला प्रदर्शित की गे इस एक्जिपिशन की खास बात ये रही कि इसमें आयूचकों की और से ग्राकों को उनके पसंदीदा एक्स्क्लूसिव प्रोडक्ट्स पर 50-70 प्रडिशन की छूट दिए ग्राकों ने भी इस से छूट का दिल बोल कर फाइदा उठाया जालंदर से हच्चल के लिए कैमरामेन नवील की जालंदर से हच्चल के लिए कैमरामेन नवील की